नमस्कार सातियों स्वागाते आपका हमारे चैनल एक संदेश पर मैं राहूलोदी आज मेरट में हूँ जिस छेत्र में हूँ उसका नाम कैली है और आप देख रहे हैं कि कडाके की ठंड इस्तमें उत्तर भारत में है और इस्तमें हम निकले हुए थे उत्तराखंड यात्रा पर और उत्तराखंड यात्रा से लोटते वक्त हमें यहां अलाब पर अतापती हुई जनता मिली क्योंकि उत्तर भारत की ठंड इस्तमें अपनी जोरों पर है और 22 जन्वरी को स्री राम मंदिर का प्राण पर ठिष्ठा भी होनी है और साथ ही साथ मिसन 2024 के लिए सभी पार् चर्चा न होकर हम करेंगे अलाब पर चर्चा और हमारे साथ बहुत से लोग जो इस छेत्र के हैं वो मौजूद हैं उनसे बात करेंगे कि आखिरकार राम मंदिर और मिसन 2024 में यानि की मोदी सरकार तीसरी बार रिपीट करेगी या नहीं तो हमारे साथ अंकल जी हैं इनसे जानते हैं उनकल जी आपका क्या नाम ihan दहर्मेंक ज्यागी हैरन यहीं का निवासी अंकल जी 22 चंब रेप प्रणां प्रभितीष्टा होनी है नम मंदिर की आंप राम मंदिर को किस टरीके से देखते हैं हम मंदिर को इस तरीके से कि ऊंस तो अपने इस्थान पर आ रहा हैं और रहा सवाल 2024 का वो एक अलग मिसन है यह बहुत गोडायों का विशभा है हम सनातifies मंदिर अपने स्थान पर तीध हो रहे हैं जब भुस से लोग करते हैं राम मंदिर की मंधिर बन रहा है तो कहीना कहीं कोई पार्टी अपना अलग राजिनीती करती है तो कोई अलग राजिनीती करते है इसको आप किस नजरीय से देखते हैं लेको राम-मंदिव हमारे call का पृतीक है और रहासवाल यूनिवस्टी या कोलीज बनने का वो भी बन रही है, उनके लिए अलग जगा है, हमारे यहां मंदिरों के लिए अलग जगा है, और आज से नहीं पुरातन समय सा मंदिर हमारे यहां बनते आए हैं, तो मंदिर और यूनिवस्टी को इनको जोड़ना मेरे ख्याल से ठीक नहीं है, यह एक अलग विशा है, वो ए संद 2024 सभी पार्टियां शुरू कर रही है राहुल गांदी विकास नियायात्रा भी शुरू करने वाले हैं इधर मोदी जी भी राम मंदिर का सहरा लेकर अपना चुनावी गडित फिट करने में लगे हुए हैं तो क्या लगता है आपको कि मेरट से पूर भहुमत से बीजेप है मुझे लगता है राहुल गांदी का कहीं कुछ नहीं है और रहा मंदिर के उससे चुनाव फिट करने के जोट नहीं है कि उन्होंने इतने विकासकारीय कि है कि 2024 में तो निश्ची तुरुपस उनको आना ही आना कोई उनके पास-पास भी नहीं है पार्टी देखिए एक और अंकल जी हैं अंकल जी आप इधर आईए इधर आई अंकल जी आप कह रहेते के राहुल गांदी बिल्कुल नहीं आएंगे मोदी जी के बारे में आप क्या सोच रखते हैं मोदी मोदी जी जी वो अच्छे काम करें उसने है उसके काम करें चला को लेकर आप क्या सोच रखते हैं अच्छी बात है बहुत बढ़ा अच्छी बात है अच्छा एक बात और आप बुजूर्ग भी है और राम मंदिर जिसकी नीम पर बन रहा है पहले बाबरी मस्जिद हुआ करती थी बाबरी मस्जिद 1992 में कार सेवकों द्वारा दहा दी गई और उसमें पिरमुक नाम हमारे मुख्यमंतरी पू क्यों रूप में देखते हैं इस राम मंदिर निरमाल के लिए कि हम पर कलियां सिंगर में अपने टाइम के जो अच्छी मुखमंतरी है जो engaged काम संगी थे उन्हंने प्लिवायन सिंग नें अपनी सरकार क्यां त्याग किया सरकार बर्कास्त ह Houston योसके लेकिन उन्होंने जो काम कोई नहीं कर पायों करा लिए तो देखिए अच्छा जैसे 22 जनवरी को मोधी जी नहीं गुजारिस करी है कि सभी एक-एक दिया अपने घरों पर लगाएं क्या यहां पर भब्य तरीके से 22 जनवरी को मनाया जाएगा एक-एक नहीं सैंकलो सैंकलो दिये जलेंगे जैसी दिवाली आमतोर मंदिय उससे अच्छी दिवाली मनेगी बहुत अच्छी मतलब सही मयानमा असल दिवाली यही मनेगी देखिए एक और अंकल जी है हमारे पास उनसे बात करते हैं क्या नाम है अंकल जी आप मेरा नाम सचिन शर्मा है जब प्राण पसिष्टा हो रही है लगता है आपको राममंदिर की जगा होस्पिटल या यूनिवस्टी बननी थी नहीं होस्पिटल के लिए भी और यूनिवस कीजे मिल रही है महां ब्राममड ही बिजेता बनेगा या फिर अन्य के वहां कोई दलिस तूद्रों को गुस्नी भी नहीं दिया जाएगा आप क्या कहते है इस पर ऐसा कुछ नहीं है यह सिर्फ प्रोपगंड़ा है जो भी कुछ है राजनेति ऐसा कुछ नहीं है अच्छा यह एक प्रोपगंड़ा है और यह भी राम जब मंदिर बन रहा है तो राम रास तो आना ही है राम के लिए तो सब बराबर थे अच्छा योगी जी तो यह बोलते हैं कि 2022 से यहां पर राम राज यह हो गया अब 22 जनवरी के बाद ही क्यों राम राज आएगा नहीं राम रा मैं मतलब घुसा देते हैं बावा जी आप क्या कहते हैं किस बारे में राम मंदिर के बारे में देखिए मेरा नाम महाविश सिंग त्यागी है पांची गाओं का में रहने वाला हूं जहां तक राम मंदिर के बारे में है यह एक हमारी जो पुरा तव्त या हमारा एक तिहास पूर्वयों के लिए यह मंदिर बनाया है उनका जनम अस्थान है उसको एक पुर्वयों का उनका नमस्थान है उनको और भूगत जला संद्रिय रूप से बनाया जा रहा है मेरा तो इस पर यह कहना है तो आप घर पर क्या करने वाले हैं ऐसा प्रमुग जो बाइस जन्वरी को हो ठीक है यहां तक देखिए बाइस जन्वरी की बात है यह